Hello friends, welcome to cook with Soni. आज हम देखने वाले हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पालक का रायता। अगर आप इस तरह से गर्मियों में पालक का रायता बनाओगे तो आपको गर्मियों की परेशानी भी नहीं होगी और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। उसी के साथ साथ हेल्दी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है ये देखेंगे पहले। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है कुछ पालक के पत्ते, जिसे मैंने साफ पानी से धोकर कपड़े से पोंछकर उसे काट लिया है। उसी के साथ साथ आधी कटोरी मैंने यहाँ पर दही लिया है। इस तरह के मैंने यहाँ पर खजूर लिए हैं जिसे मैंने काट लिया है। ये देखिए लंबे लंबे पीसेस मैंने इसे काट लिया है। ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएँगे। अभी तो रमज़ान का सीज़न है तो आप इसे मार्केट से लेके आ सकते हो। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। उसी के साथ साथ मैंने एक प्याज, एक टमाटर और दो हरी मिर्च को बारीक काट लिया है। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और उसमें मैं डाल रही हूँ दही। ये घर का बनाया हुआ दही है, बहुत ही गाढ़ा और बहुत ही टेस्टी दही है। इस तरह का दही कैसे बनाना है इसका वीडियो मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर किया है, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो दही को हमें अच्छे से फेंट लेना है, एकदम स्मूथ बना लेना है। दही को हमें ज़्यादा पतला नहीं बनाना है और इसे आप मिक्सी में ना ही चलाए तो भी अच्छा है, ताकि अगर आप मिक्सी में चलाते हो तो ये बहुत ही पतला हो जाता है, इसलिए आप इसे इसी तरह से फेंट लीजिए। तो दही हमारा अच्छे से स्मूथ हो चुका है। अब हम इसमें बाकी के जो इंग्रेडिएंट्स है उसे डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक टमाटर जिसे मैंने बारीक काट लिया है, ये छोटे साइज़ का टमाटर है। उसी के साथ साथ एक छोटा प्याज मैंने यहाँ पर काट लिया है। थोड़े से खजूर मैंने यहाँ पर डाले हैं, खजूर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। उसी के साथ साथ पालक के पत्ते भी मैं इसमें डाल रही हूँ। कच्चा पालक लिया है मैंने, इसे बॉईल कुछ बॉईल नहीं किया है। इसी तरह से अगर आप कच्चे पालक का ही रायता बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है और इसमें बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि आपका जो पालक है वो कच्चा है तो इसका कच्चापन और उसका कच्चा टेस्ट आएगा। तो ये बिल्कुल ना समझे कि ये कच्चा लगेगा, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे हमें ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। तो इसमें मैं डाल रही हूँ नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ी सी हम इसमें चीनी डालेंगे, क्योंकि हमने दही यूज़ किया है तो दही के लिए हमें थोड़ा सा टेस्ट का बैलेंस करने के लिए थोड़ी सी चीनी डालनी है। उसी के साथ साथ भुना जीरा पाउडर भी मैंने इसमें डाल दिया है और चीनी, और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहो तो इसमें तड़का लगा सकते हो, पर ये ऐसे ही बहुत ही टेस्टी लगता है। इसमें तड़का लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हमारा जो पालक का रायता है बहुत ही टेस्टी लगता है। इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा काला नमक। काला नमक से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है।
मिक्स करेंगे और हमारा पालक का रायता जो है एकदम तैयार है। आप इसे ठंडा ठंडा खाइए। अगर आपके पास समय है तो इसे आप फ्रिज में रख के खा ही सकते हैं या फिर दही जो है वो ठंडा लीजिए। तो ये पालक का रायता एकदम तैयार है, बहुत ही टेस्टी लगता है। ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.